Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. SSC की तरफ से Delhi police driver recruitment notification 2022 का रिलीज कर दिया गया है 8 जुलाई 2022 को। कल नाइट में इसका notification रिलीज किया गया है। सो, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे, जैसे कि इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स कौन कौन सी हैं, अप्लाई करने की लास्ट डेट, स्टार्टिंग डेट, साथ में इसकी जो भी अदर इंपॉर्टेंट डेट्स हैं सारी डेट्स क्लियर करेंगे। इसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखा जाएगा, इसमें आपकी essential qualification requirement, age limit, इनकी कट ऑफ डेट क्या है, एज का आपका बर्थ डेट क्या क्या होना चाहिए, ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सिलेक्शन प्रोसीजर देखेंगे कितने स्टेजेस में होता है, पहले आपका रिटर्न होगा या फिजिकल होगा, एग्जाम लैंग्वेज क्या रहेगी, किन लैंग्वेजेस में आप ये एग्जाम दे सकते हैं, PET PMT डिटेल हम इस वीडियो में देखेंगे। साथ ही आपका PET PMT जो रहेगा और ट्रेड टेस्ट रहेगा वो आपको कहाँ पर देना होगा, इसका सेंटर कहाँ रहेगा, सैलरी क्या रहेगी, एनसीसी सर्टिफिकेट के क्या बेनिफिट्स आपको मिलेंगे, अगर आप एनसीसी आपके पास सर्टिफिकेट है एनसीसी का तो आपको इसके क्या बेनिफिट्स रहेंगे, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई के टाइम पर रिक्वायर्ड रहेंगे एंड qualifying marks क्या रहेंगे, साथ में क्या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट भी इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं, सारे पॉइंट्स हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। सो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा अगर आप SSC Delhi police recruitment driver recruitment के लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं। दिल्ली पुलिस की यह भर्ती है, पोस्टिंग आपकी दिल्ली में रहेगी, लेकिन ऑल इंडिया से कैंडिडेट में अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो चलिए इसका notification देखते हैं पहले तो। सो, ये रहा इसका notification और सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स क्लियर करेंगे। तो date for submission of online application 8 जुलाई से स्टार्ट हो गए हैं, 29 जुलाई 2022 तक आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन रिसिप्ट करने का लास्ट डेट एंड टाइम 29/7/2022 रहेगी। Last date and time for generation of offline challan इसका भी 29 जुलाई 2022। फी पे करने का लास्ट डेट रहेगा आपका 30 जुलाई 2022। Last date for payment through challan 30 July 2022। Date for window of application form correction के लिए आपकी अगस्त में 2 अगस्त 2022 को आप इसमें विंडो ओपन हो जाएगी एंड इसमें चार्जेस भी रहेंगे लेकिन आपके करेक्शन के। So scheduled of computer based examination, आपका ये जो एग्जामिनेशन है ये अक्टूबर 2022 में इसका रहेगा, जो सीबीई आपका होगा वो अक्टूबर 2022 में रहेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि अप्लाई आपको ऑनलाइन करना होगा, डेट हमने क्लियर कर ली 8 जुलाई 2022 को आपको अप्लाई करना है एंड इसकी लैंग्वेज हम देखेंगे तो ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है और जो लैंग्वेज आपकी रहेगी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की जो लैंग्वेज है वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश और हिंदी, ये दो ही लैंग्वेज हैं जिसमें आप ये एग्जाम दे सकते हैं। इसके अलावा अदर कोई किसी भी लैंग्वेज में आप ये एग्जाम नहीं दे पाएंगे। तो हिंदी एंड इंग्लिश जो भी आपको सूटेबल हो, जो भी आपको अच्छे से आती हो, उस लैंग्वेज में आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। Physical endurance test and measurement test ये आपके कहाँ पर होंगे, तो इनका जो सेंटर होगा P, PET and PMT के लिए ये दिल्ली पुलिस के द्वारा लिया जाएगा और इसका जो सेंटर है आपका दिल्ली ही रहेगा। मींस अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है तो आपको PET एंड PMT के लिए दिल्ली जाना होगा, दिल्ली पुलिस के द्वारा ये किया जाएगा। After conduct, conduct of PE and MT and trade test, trade test भी आपका दिल्ली में ही होगा। So PET, PMT and trade test आपके दिल्ली में रहेंगे अगर आप इसमें सिलेक्ट होते हैं। Next, the post of constable is not suitable for person with disability and female candidate. तो यहाँ पर किया गया है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है या नहीं, तो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है एंड फीमेल कैंडिडेट भी एलिजिबल नहीं है। Okay, so only male candidate इसमें अप्लाई करेंगे, लेकिन पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट इसमें अप्लाई नहीं कर सकेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे फाइनल uh, यहाँ पर uh, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं अप्लाई करने से रिलेटेड भी बताए गए हैं, आप देख लीजिएगा। सैलरी देखेंगे तो इसमें जो ड्राइवर, Delhi Police Driver की जो सैलरी रहेगी लेवल थ्री से इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रहेगी। वैकेंसीज आप देख रहे हैं ड्राइवर मेल कैंडिडेट, सो यहाँ पर जो ओपन कैटेगरी यानी फ्रेशर कैंडिडेट के लिए बारह सौ सत्तर है और एक्स सर्विसमैन के लिए एक सौ इकतालीस है, टोटल चौदह सौ ग्यारह पोस्ट हैं। अब अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो बारह सौ सत्तर आपके लिए रहेंगी, कैटेगरीज वाइज आप यहाँ पर देख रहे हैं। एक्स सर्विसमैन भी इसमें अप्लाई करेंगे, उनके लिए एक सौ इकतालीस पोस्ट रखी गई है यहाँ पर। इंडियन सिटीजन अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट आपकी रहेगी इक्कीस से, एक मिनट, एज लिमिट है इक्कीस से तीस साल, minimum twenty one, minimum twenty one and maximum thirty year है। एक जुलाई दो हज़ार बाईस के बेस पर देखी जाएगी। एंड यहाँ पर अगर हम डेट की बात करें तो दो सात दो जुलाई उन्नीस सौ बानवे से लेकर के एक जुलाई दो हज़ार एक के बीच आपका बर्थ डेट होना चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। ये जनरल कैंडिडेट के लिए एज लिमिट है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको रिलैक्सेशन मिलता है। S C S T candidate को फाइव इयर्स, ओबीसी को थ्री इयर्स, एक्स सर्विसमैन को थ्री इयर्स मिलेगा। एंड स्पोर्ट्स पर्सन है तो उनके लिए भी यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया गया है। ओके, सो नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे बर्थ डेट वगैरह आपने देख लिया है, आपका बर्थ डेट आ, किस ईयर से आपका बर्थ डेट यहाँ पर होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर अप्लाई करने से रिलेटेड कुछ प्रोसेस दी गई हैं, वो आप देख लीजिएगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास मांगा गया है। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट से आपने ट्वेल्थ पास कर लिया है और आपका ट्वेल्थ पास आउट उनतीस जुलाई दो हज़ार बाईस तक आपके पास मार्कशीट आपकी होना चाहिए, यानी पास प्रूफ आपके पास होना चाहिए कि आपने ट्वेल्थ पास आउट आप हो चुके हैं।
साथ में आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस, और आपको इसको ड्राइव करना आना चाहिए। वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हैवी मोटर व्हीकल्स का। Closing date of receipt of online applications तक, okay, and possess knowledge of maintenance of vehicles. अब अगर हम बात करें क्या इसमें लर्निंग लाइसेंस जो होता है क्या वो अप्लाई कर सकते हैं, तो learners licence will not be accepted. तो यहाँ पर लर्निंग का जो लाइसेंस होता है अगर आप उस बेस पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकेंगे। ओके, चलिए ये पॉइंट्स हमारे क्लियर हो गए। अब यहाँ पर हम एनसीसी वाला देख लेते हैं। In incentive to NCC certificate holders, अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो आपको यहाँ पर सी सर्टिफिकेट के लिए five percent of maximum marks of the examination, जो एग्जामिनेशन का टोटल मार्क्स है उसका फाइव परसेंट आपको एक्स्ट्रा दिया जाएगा। बोनस मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे आपको। बी सर्टिफिकेट आप अगर आपके पास है तो थ्री परसेंट मिलेगा और ए सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो टोटल एग्जामिनेशन मार्किंग का टू परसेंट आपको बोनस यहाँ पर दिया जाएगा। तो अगर आपके पास सर्टिफिकेट है एनसीसी का तो वो यहाँ पर आप दे सकते हैं। वेटेज ऑफ एडिशनल मार्क यहाँ पर दिए गए हैं, लाइक ग्रेजुएशन डिप्लोमा आपके पास है, post graduation, distinction, first class, second class and pass out. तो ये यहाँ पर एक्स सर्विसमैन वगैरह के लिए, जैसे कि अगर आपने कोई certificate graduate diploma, post graduate diploma certificate आपके पास है या डिग्री आपके पास है जो कि राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी से है, तो उसका भी यहाँ पर आपको वेटेज दिया जाएगा। मैक्सिमम मार्क्स का five percent, four percent, three percent, two percent. How to apply, so Delhi जो S S C dot N I C dot in पर जाकर के आप अब भी अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन स्टार्ट है, last date है उनतीस जुलाई दो हज़ार बाईस। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ है, हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ीस है जनरल कैंडिडेट के लिए। अगर आप S C S T candidate है, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं तो आपके लिए एप्लीकेशन फ़ीस माफ़ है। ओनली यहाँ पर जनरल जो मेल कैंडिडेट रहेंगे जनरल कैटेगरी के, उनके लिए एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। ऑनलाइन ही आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करनी होगी। विंडो करेक्शन का यहाँ पर दिया गया है दो जुलाई, मैंने आपको डेट बता दी है, लेकिन आप फॉर्म अच्छे से फिल कीजिएगा क्योंकि करेक्शन में आपका यहाँ पर चार्ज भी लगेगा। सो पहले ही आप अपना फॉर्म अच्छे से फिल कीजिए। सेंटर ऑल इंडिया में रहेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं जिस भी जोन से आप अप्लाई करते हैं उसका ऑफिस जो एड्रेस है वो भी दिया गया है और कहाँ पर आपके एग्जामिनेशन सेंटर रहेंगे वो भी यहाँ पर दिए गए हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। तो सबसे पहले आपका इसमें होगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, then होगा आपका physical endurance test एंड उसके बाद होगा trade test and then medical examination और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह आपका रहेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। इसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे, एमसीक्यूज टाइप्स रहेंगे, एक क्वेश्चन के फोर ऑप्शन आपको दिए जाएंगे। अगर हम सब्जेक्ट्स की बात करें तो पार्ट ए में जनरल अवेयरनेस ट्वेंटी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के रहेंगे, पार्ट बी में general intelligence twenty question twenty marks, part C numerical ability ten question ten marks and part D में रोड सेंस, व्हीकल मेंटेनेंस, क्योंकि ड्राइवर की पोस्ट है so traffic rule, signal, vehicle, इनसे रिलेटेड आपके फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स के रहेंगे। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स रहेगा, नाइन्टी मिनट की टाइमिंग दी जाएगी।
नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, सो आंसर आपको केयरफुली देना होगा। लैंग्वेज आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों में से जो भी आपको सूटेबल हो उसमें आप दे सकते हैं। ओके, सिलेबस पर मैं डिटेल वीडियो अपने second channel get more info पर अपलोड कर दूंगी, सो वहां पर आप विजिट कर लीजिएगा। और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। ओके, अब यहाँ पर देखेंगे physical endurance test and measurement test. तो physical endurance test आपका होगा रिटन एग्जामिनेशन क्लियर करने के बाद, और क्वेश्चन पेपर का लेवल मैं यहाँ पर बता दूं टेंथ लेवल का आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा। अगर आप अप टू थर्टी ईयर के कैंडिडेट हैं तो आपको 1600 मीटर की रनिंग करनी होगी, सेवन मिनट का टाइमिंग दिया जाएगा। लॉन्ग जंप आपकी 12.6 फीट की रहेगी एंड हाई जंप थ्री तीन फुट छः इंच की रहेगी। अबव थर्टी टू फोर्टी अगर आप तीस से चालीस साल के हैं, मीन्स आप एक्स सर्विसमैन हैं या रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो आप चालीस साल तक अप्लाई इसमें कर सकते हैं। तो आपको टाइमिंग आठ मिनट की दी जाएगी सोलह सौ मीटर रनिंग के लिए, और चालीस के अबव है जो एक्स सर्विसमैन है उनको नौ मिनट की टाइमिंग दी जाएगी सोलह सौ मीटर रनिंग के लिए। इसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड में देखेंगे हाइट तो मिनिमम 170 सेंटीमीटर है, रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा फाइव सेंटीमीटर तक का। अगर आप हिली एरिया से बिलोंग करते हैं, एसटी कैंडिडेट हैं तो रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। Chest 81 centimetre with minimum 4 centimetre expansion के साथ रहेगा, मींस 81 टू 85 सेंटीमीटर चेस्ट रहेगा। और जो हिली एरिया से बिलोंग करते हैं उसको उनको रिलैक्सेशन है। एसटी कैंडिडेट को भी रिलैक्सेशन है। ट्रेड टेस्ट आपका रहेगा जिसमें आपका ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह ये चेक होगा, ड्राइविंग का टेस्ट आपका यहाँ पर लिया जाएगा। सो यहाँ पर आप देख रहे हैं ट्रेड टेस्ट में आपका क्या रहेगा, टोटल मार्क ड्राइविंग का यहाँ पर रहेगा forward twenty marks, driving reverse twenty marks का रहेगा, पार्किंग टेन मार्क्स की रहेगी। ये टेस्ट आपके लिए जाएंगे ड्राइविंग फॉरवर्ड, बैकवर्ड या पार्किंग का। टोटल आपका फिफ्टी मार्क्स का रहेगा। क्वालिफाई करने के लिए आपको ट्वेंटी फाइव मार्क्स इसमें जरूरी है लाना। हैवी मोटर व्हीकल ड्राइविंग का भी सेम ऐसा ही रहेगा, फॉरवर्ड, रिवर्स और पार्किंग करना आपको आपका ट्रेड टेस्ट ये होगा। इसमें भी आपका फिफ्टी मार्क्स का रहेगा, ट्वेंटी फाइव आपको qualifying marks हैं। Knowledge of traffic sign, road sense, basic driving rules इनका रहेगा, इसमें आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का रहेगा और क्वालिफाई करने के लिए साढ़े बारह यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव मार्क्स आपको लाने होंगे। Knowledge of maintenance of vehicle, type of pressure, battery water level, quantity and grade of oils, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, किए जाएंगे जो कि 25 मार्क्स के रहेंगे। 12.5 मार्क्स आपको क्वालिफाई करने के लिए रिक्वायर्ड रहेगा। मेडिकल स्टैंडर्ड में बेटर आई विजन छः बाई छः यानी six by six without glass and worse eyes six by twelve without glass. Admission for the examination, तो यहाँ पर ये कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हम देखेंगे तो इसमें आपके जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड रहेंगे उसमें रहेगा Aadhaar card, print out of e card, voter ID card, driving licence, PAN card, passport, ID card issued by university, college या स्कूल, एम्प्लॉयड I card आप लगा सकते हैं, ex serviceman discharge book issue ये आप दे सकते हैं, any other photo bearing valid ID card issue by central या स्टेट गवर्नमेंट। तो original valid photo ID proof having the date of birth as printed on the admission certificate.
ओके, सो ये सारे पॉइंट्स हमने यहाँ पर क्लियर कर लिए हैं। टेंथ की आपकी मार्कशीट यहाँ पर लगेगी, एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो भी आपकी है, driving licence mention in the notice, ये आपका फॉर्म फिलअप से रिलेटेड यहाँ बताया गया, मोड ऑफ सिलेक्शन है। qualifying marks, तो qualifying marks आपका जो रिटन एग्जामिनेशन होगा उसमें अनरिजर्व्ड और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए चालीस परसेंट रहेगा, S C S T O B C के लिए पैंतीस परसेंट और E S M ex serviceman के लिए तीस परसेंट qualifying marks हैं। ये आपको ये एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए कम से कम इतना मार्क्स लाना होगा CBE में, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में। सो आई थिंक सारे पॉइंट्स हमने यहाँ पर क्लियर कर लिए हैं। ओके, कोई आ, सारे जो भी फीस हमने देख ली है, एज लिमिट देख लिया है, जो बेनिफिट्स हैं, एग्जामिनेशन सेंटर हैं, एग्जामिनेशन स्कीम है, सब कुछ हमने क्लियर कर लिया है। अब अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं आप भी एक बार डिटेल notification चेक कीजिएगा। सारे पॉइंट्स वैसे मैंने आपको बता दिए हैं, फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.